अस्सलाम वालेकुम। नॉवल Shikast-e-Dil, तहरीर Maryam Gaffar, episode number 19। हुरिया ऑफ होते ही वो हुरिया के पीछे आता उसे पुकार गया था। जी डॉक्टर एहसन, क्या हुआ, सब ठीक है? भाग कर आते एहसन को देखती हुरिया परेशान हुई थी। मैं घर छोड़ दूँ आपको? सांस बहाल करता वो मुस्कुराया था। आप सिर्फ इसलिए भाग कर आए हैं? वो हैरानगी से बोली थी। छोड़ दूँ? हुरिया के सवाल को नज़रअंदाज करता हुआ नहायत आहिस्तगी से बोला था। जी शुक्रिया, पर ड्राइवर हमारे पीछे आ जाएगा। इससे पहले कि वो इनकार करती एहसन ने उसे मशवरा दिया। ओके, और इस बात में सर हिलाया था। ड्राइवर को जाने का इशारा करती हुरिया एहसन के साथ उसकी गाड़ी की सिमत बढ़ी थी। फ्रंट सीट का डोर खोलता हुआ सरशारी से मुस्कुराया था। आज उसके साथ उसकी हमसफ़र उसकी मोहब्बत बैठने वाली थी। ये ख्याल ही उसके लिए काफ़ी दिलकश था। जल्दी से ड्राइविंग सीट संभालता वो गाड़ी स्टार्ट कर गया। आज कैसे ख्याल आया मुझे ड्रॉप करने का? एहसन को बगौर देखती वो मुस्कुराई थी। आज सुबह से वो काफ़ी खुश खुश थी और मुस्कुराहट एक पल के लिए भी उसके लबों से जुदा नहीं हुई थी। ऐसे ही? हुरिया को देखता हुआ शाने उचका गया। अच्छा, कोई बात है क्या? एहसन को समझने की कोशिश करती वो मज़ीद गोया हुई। मतलब, मेरा मतलब है आपको कोई बात पूछनी थी मुझसे? एहसन को ना समझते देख कर वो आहिस्तगी से बोली थी। बातें तो बहुत हैं, कभी फुर्सत से करेंगे मिल बैठ कर। शोख नज़रों से उसे देखता वो गहरा मुस्कुराया था और वहीं हुरिया ने हैरत और इस्तिजाब से उसे देखते फ़क़त सर हिलाया था। ये लें, आ गया आपका घर। मलिक मैंशन के सामने गाड़ी रोकते एहसन ने उसे देखा। बीस मिनट का सफ़र उसकी संगत में कैसे गुजरा पता ही नहीं चला। शुक्रिया, अंदर आने का नहीं कहेंगी? मुस्कुरा कर कहती वो डोर खोलने लगी थी कि एहसन की नई फरमाइश पर रुकी थी। आप अंदर चलेंगे? आंखें छोटी करती वो उसे देखने लगी। हाँ चल सकता हूँ, मैं सिर्फ आपका कोलीग नहीं हूँ, और भी रिश्ते हैं हमारे दरमियान में। अब तो आपके घर वाले भी जानते हैं हमारे बारे में। थोड़ा सा उसके सिमत झुकता हुआ कदरे धीमे लहजे में कहता मुस्कुराया था। इसलिए तो कह रही हूँ। क्या हुआ? ज़रा बड़बड़ाती वो चुप हुई थी। उसे खामोश देखते वो गोया हुआ। चले अंदर। एहसन कोई क्या सोचेगा? गाड़ी स्टार्ट करता वो वॉचमैन को गेट खोलने का इशारा कर गया जब वो खौफज़दा हुई। आप तो अभी से डर गईं। हुरिया, अभी तो शुरुआत हुई है यार। हुरिया के चेहरे की हवाइयाँ उड़े देखकर वो मुस्कुराहट दबाता बोला। चलें। कार पोर्च में गाड़ी पार्क करता वो बाहर निकला था, मगर हुरिया को ऐसी गाड़ी में गुमसुम बैठे देखकर वो उसकी साइड पर आता विंडो सीट से अंदर झांकता गोया हुआ, जिस पर हवास में लौटती हुरिया गाड़ी से उतरी थी। मरे कदम मरे मरे कदमों से चलती वो एहसन को उजलत में अंदर की सिमत बढ़ते देख कर हैरान थी। उसे लगा जैसे ये घर उसका नहीं एहसन का था। कि तभी राहदारी उबूर करते वो दोनों अंदर दाखिल हुए, जहाँ सामने का मंजर देखकर हुरिया चौंकी थी। सामने ही शाह फैमिली और Malik Family खुश गप्पियों में मसरूफ़ थे। उन्हें आता देखकर मरवा उनके सिमत बढ़ी। अरे आए एहसन, हुरिया कब से तुम्हारा इंतज़ार हो रहा है।
एहसन को चलने का कहती वो हुरिया की सिमत बढ़ती मुस्कुराई थी। अस्सलाम वालेकुम। बुलंद आवाज़ में सलाम करते एहसन ने सामने बैठे जवाद को देखा जो उन्हें आते देखकर मुस्कुराया था। वालेकुम अस्सलाम, आओ भाई तुम्हारा इंतज़ार कर रहे थे हम सब। एहसन के सलाम का जवाब देते शकील साहब ने उसे अपने साथ बिठाया था और वहीं सायरा बेगम की आंखें तशक्कुर से नम हुई थी। जैसा उन्होंने जवाद से एहसन के बारे में सुना था वो ठीक वैसा ही था, मासूम, अदब व एहतराम वाला। माशाअल्लाह, ये तो बहुत प्यारी है बाजी। हुरिया को देखती मिसेस इमरान ने दिल से उसकी तारीफ़ की थी। सादा से पैरों को छूते लेवेंडर कलर के फ्रॉक में वो लंबे बालों को कमर पर खुला छोड़े हुए थी। लाइट सा मेकअप उसकी खूबसूरती को मज़ीद निखार रहा था, जबकि चेहरे पर थकन के आसार नुमायाँ थे। बारह घंटे ड्यूटी देने के बाद वो ऐसे ही थके थके से घर लौटती थी, मगर आज उसकी आंखों में एक अलग ही चमक थी जो एहसन को अपने वालिद के साथ बैठे देखकर आई थी। वो काफ़ी हद तक सब समझ गई थी क्यों क्यों एहसन उसे खुद छोड़ने यहाँ आया था और क्यों वो गाड़ी में घुमा घुमा कर बातें कर रहा था। हुरिया, अस्सलाम वालेकुम आंटी, कैसी हैं आप? मिसेस वासिफ की आवाज़ पर हवास में लौटती वो मुस्कुराकर उन्हें देखती गोया हुई। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। सबसे दुआ सलाम करती वो मिसेस वासिफ के पास ही बैठ गई थी जब उसे देखता एहसन मुस्कुराया था। तो फिर हम रिश्ता पक्का समझें? चंद पल खामोशी की नज़र हुए थे जब मिसेस वासिफ की आवाज़ गूंजी। हाँ हाँ, क्यों नहीं, हर एक ने खुशी से कहा था, जिस पर मिसेस वासिफ ने अपने बैग से गोल्ड की रिंग निकालते हुरिया को पहनानी चाहिए पर ऐन वक्त पर जवाद उन्हें टोक गया। एक मिनट आंटी, अबरिश को तो आने दें, उसके भाई की ज़िंदगी का इतना ख़ास मोमेंट है। वहाँ मौजूद सब नफूस ने हैरत से उसे देखा, मगर जवाद की अगली बात पर सब मुस्कुराए थे। उसे काफ़ी देर से इस वक्त का इंतज़ार था जब वो अबरिश की आमद का कह सकता। वो उसे देखने के लिए बेचैन था। अबरिश तो नहीं आएगी, वो घर पर है, आज छुट्टी थी तो आराम कर रही है। चलें कोई बात नहीं, आप पहना दें। जवाद को देखते मिसेस वासिफ ने मुख्तसर सा बताया, जिस पर सायरा बेगम ने उन्हें अंगूठी पहनाने की इजाज़त दी। कोई बात नहीं, सुबह मिल लेना उससे। जवाद को अफसरदा होते देखकर मिसेस शकील उसे तंग करती मुस्कुराई थी। अम्मी जी, मुझे एक ज़रूरी काम है, डॉक्टर जिब्रान ने बुलाया था, मैं आता हूँ। खाना तो खाते जाओ जवाद। मैं फिर खाता हूँ, आप सब इंजॉय करें। रिस्ट वॉच में शाम के साढ़े सात बजते देख वो मुस्कुराया था और बर वक्त बहाना बनाता हुआ जाने के लिए बढ़ा था। अबरिश घर पर अकेली है, यह ख्याल ही काफ़ी दिलफरेब था। वो मौके का फ़ायदा उठाता घर से निकला था। कौन? वॉचमैन ने तो उसे पहचानते ही गेट खोल दिया था, मगर अंदर का दाखिली गेट जिसे वो पाँच मिनट से बजा रहा था मगर खुल कर नहीं दे रहा था कि तभी बेल बजने पर अबरिश ने बंद दरवाजे के पीछे से पूछा था। खोलो, मैं हूँ जवाद। अबरिश की आवाज़ सुनता वो मुस्कुराया था। घर पर कोई नहीं है, सब आपके घर गए हैं। उसे पहचानती वो दो टोक लहजे में कहते जाने के लिए मुड़ी थी, मगर जवाद की बात सुनती रुकी थी। जानता हूँ, तभी तो आया हूँ।
शोख लहजे में वो बोला था। बदतमीज़ इंसान आज हॉस्पिटल में ठरक नहीं कर सका तो घर तक आ गया है। गुस्से से दांत पीसती वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई थी। मैं नहीं खोलूंगी, चले जाएं यहाँ से। गुस्से से कहती वो बगैर उसकी सुने वहां से चली गई। अभी वो कुछ सोचता कि सामने से पिज़्ज़ा डिलीवर को आते देखकर वो पुरसोच अंदाज में मुस्कुराया। कौन है? मैम, मैं पिज़्ज़ा डिलीवर करने आया हूँ। एक बार फिर से बेल के बजने पर वो जवाद को समझते हुए गुस्से से गोया हुई, मगर किसी और की आवाज़ सुनते हुए शर्मिंदा हुई। शुक्रिया, मैं आपकी पेमेंट लेकर आती हूँ। ऑर्डर लेती हुई अंदर गई थी और यहीं जवाद की मुश्किल आसान हुई थी। फ़ोन पर बात करता हुआ अंदर दाखिल हुआ। ले आए पिज़्ज़ा, कब से वेट कर रहे हैं हम लोग, इतनी देर कौन करता है। ये लें पेमेंट अपनी और जाएं। मोबाइल पॉकेट में रखता वो बेवजह उस लड़के को सुनाता बिल पे करता डोर लॉक कर गया। ये लें, शुक्रिया, पर इसकी ज़रूरत नहीं मुझे। अपने धुन में चलती वो कैश सामने खड़े शख्स की सिमत बढ़ा गई। उसे देखकर मुस्कुराता जवाद अंदर के सिमत बढ़ा था। आप कहाँ जा रहे हैं? रुके ना, कहा ना घर पे कोई नहीं है। जवाद को अंदर की तरफ बढ़ते देखकर अबरिश घबराई थी। सबसे मिलने कौन आया है? बच्चे कहाँ हैं? शोख मुस्कुराहट लबों पर सजाए घर में सन्नाटा महसूस करते जवाद ने हैरत से पूछा। ट्यूशन होंगे, एम राइट? तुम्हें अकेले डर नहीं लगता क्या? उसे जवाब ना देते देखकर वह खुद ही अखज़ करता हैरानगी से कहता मुड़ा था कि तभी वो ठटक कर रुका। ब्लैक कलर के ढीले से ट्राउज़र पर हाफ स्लीव शर्ट पहने वो अपने सुनहरी बालों को खुला छोड़े हुए थी। उसने उसे हमेशा सलवार सूट पर या फिर टाइट जीन्स पर लॉन्ग शर्ट पहने देखा था। पहली बार उसे इस तरह की ड्रेसिंग में देखा था और आज उसे रफ से हुलिये में देखकर वह स्टिल हुआ था। ब्लैक कलर में चांद की तरह चमकती वो जवाद के दिल की धड़कनें मुंतशिर कर गई थी। तुम इस तरह की ड्रेसिंग भी करती हो? खुद को कंपोज करता वो मुस्कुराया था। वैसे बहुत खूबसूरत लग रही हो हनी, इसलिए डोर नहीं खोल रही थी ना तुम, मुझे तो देखने से रोक रही थी और इसलिए मैं अपनी डिलीवरी बॉय के सामने चली गई। शरारत से कहता हुआ अबरिश को डिलीवरी बॉय के सामने का सोचकर लब दबा गया। मेरी मर्जी, मैं जिसके सामने जैसे जाऊं जाऊं। जवाद के सुर्ख आंखों में आंखें डालती तड़क कर कहती वो जाने के लिए मुड़ी थी कि तभी बरक रफ्तारी से उसकी कलाई पकड़ता वो उसे झटके से दीवार से पिन कर गया। छोड़ो मुझे। मुकाबले के अगले इकदाम का सोच कर ही वो जी जान से लड़ती थी। तुम्हारी मर्जी नहीं, हार्ट बीट में मेरी मर, हार्ट बीट में मर्जी होनी चाहिए। लरसती खमदार पलकों को उंगलियों के पोरों से छूता वो अपनी गर्म सांसों से कपकपाते लबों पर छोड़ता मखमूर लहजे में बोला था। सुर्ख रंग आंखों में खुमार की सुर्खी दौड़ी थी और वहीं अबरिश को अपने पैरों पर खड़े रहना मुश्किल लगा था। दूर रहो मुझसे। नाजुक हाथों की मुट्ठियां बंद करती वो उसके सीने पर मारती चिल्लाई। आंसू टूट कर उसके आरिस पर गिरे थे। इससे पहले कि वो उसकी बाजू में झूलती जवाद का फ़ोन रिंग हुआ। अबरिश से दूर होता वो अपने फ़ोन के सिमत मुतवज्जह हुआ, मगर कलाई नहीं छोड़ी थी। यस अमन, बोलो क्या काम है? एक नज़र गहरे सांस भरती खुद को रिलैक्स करती अबरिश को देखता बरहमी से गोया हुआ था। हाँ तो डॉक्टर जिब्रान को कहो मैं बिज़ी हूँ। ओके मैं आता हूँ। उसे टालने की कोशिश नाकाम होते देखकर वो नाचार हामी भरता फ़ोन बंद कर गया और वहीं अबरिश ने गुस्से से उसे घूर कर देखा था। ज़रूरी काम है, जाना पड़ेगा, चलता हूँ। एंजॉय करो pizza party, my heart beat. झटके से कलाई खींचता वो उसकी कमर में हाथ डालता कान के करीब झुकता सरगोशी नुमा बोला था। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती वो उसके नीम वाल लबों पर मीठी से जसारत करता उसे हैरत में मुब्तला छोड़ता दिल फरेबी से मुस्कुराता हुआ चला गया। घटिया इंसान, बेशरम। गेट बंद होने की आवाज़ पर हवास में लौटती वो अपने लबों पर उसका लम्स महसूस करती सख्ती से रगड़ने लगी थी। बेदर्दी से होंठ रगड़ती ज़मीन पर घुटनों के बल बैठती चली गई। तो फिर हम एहसन और हुरिया का निकाह भी अबरिश और जवाद की निकाह पार्टी के साथ ही कर लेते हैं। सुबह में सब घर वालों की मौजूदगी में निकाह हो जाएगा, शाम में छोटी सी तकरीब कर लेते हैं। खाने से फारिग होते ही चाय का दौर चला था, जिस पर शकील साहब ने हर चीज़ को तरकीब तरतीब देते सबको देखा था। हाँ ये सही रहेगा शकील साहब, फिर जुम्मे को करते हैं निकाह बच्चों का। शकील साहब के फैसले से मुतमईन होते इमरान साहब ने रजामंदी ज़ाहिर की थी और एहसन के मुस्कुराते लब सिकुड़े थे। क्या हुआ, खुश नहीं हो? एहसन को देखते मिसेस वासिफ ने उसके सर पर हाथ रखते पूछा था। मम्मा अबरिश मान जाएगी, तुम हो तो उसे मनाने के लिए। मिसेस वासिफ को देखता हुआ आहिस्तगी से बोला था, जिस पर वो पुरएतमाद लहजे में कहती उस पर डाल गई। चलें अब हमें इजाज़त दें शकील साहब। खुश असलूबी से मिलते वो सब अपने घर की तरफ बढ़े थे। अम्मा मैंने जवाद की ख्वाहिश पूरी कर दी है, मुस्कुरा कर कहते शकील साहब ने सफ़िया बेगम को सहारा देते उनके कमरे में ले जाते कहा। अब बस जवाद मान जाओ, जल्द अज जल्द सर्जरी हो जाए उसकी। जवाद का ख्याल आते ही शकील साहब अफसरदा हुए थे। क्या शकील साहब आप भी बच्चे हैं बिल्कुल, कुछ नहीं होगा मेरे बेटे को, करवा लेगा सर्जरी। शकील साहब को उदास होते देख सायरा बेगम ने अपने ख़ास अंदाज में परांदे को पीछे डालते पुरउम्मीद लहजे में कहा था। सुबह जितनी उजलत में वो तैयार होकर घर से हॉस्पिटल के लिए निकला था, उतना ही वहाँ पहुँच कर उदास हुआ था। वजह थी अबरिश की अचानक से तबीयत ख़राबी पर लीव। वो तो सोच कर आया था आज उसे इसके भाई के रिश्ते की मुबारकबाद के साथ साथ अपनी शादी की तारीख भी डिसाइड करेगा, मगर हॉस्पिटल पहुंचकर डॉक्टर जिब्रान के बताने पर उसकी सोच पर गड़ों पानी गिरा था। सारा दिन अकेले बैठे वो उकता गया था। अबरिश की गैर मौजूदगी में उसका दिल जैसे वहाँ से उचाट हुआ था। किसी काम में दिल नहीं लगा था, तभी वो वक्त से पहले ऑफ करता घर आ गया। गाड़ी पोर्च में खड़ी करता जैसे ही बाहर निकला तो सामने लॉन में शाम की चाय पीते शकील साहब और सायरा बेगम को देखता वो मुस्कुराया था। सफ़ेद कॉटन के कलब ज़दा सूट में मलबूस शकील साहब के सुर्ख और सफ़ेद चेहरे को देखता वो बुलंद आवाज़ में लिरिक्स गुनगुनाता हुआ उनके सिम्त बढ़ा। उसकी और उसकी आवाज़ और गाने के बोल सुनते शकील साहब मुस्कुराए थे।
बेशरम बेटा। उसे मज़ीद गुनगुनाते देखकर सायरा बेगम को हंसते देख वो ज़ेरे लब बड़बड़ाते नफ़ी में सर हिला गए। अब्बू जी चाय। दोनों बाजुओं को खोलता वो उनके पास आता उनके गले में हाथ डाल गया था और उसे इस तरह देख कर सायरा बेगम की आंखें नम हुई थी। वो आज भी उन्हें वो दस साल जवाद लगा था जो ऐसे स्कूल से ट्यूशन से घर लौटता शकील साहब को देखकर गाना गाता ऐसे ही गले लगता था। उन्हें आज छब्बीस साल जवान भी बच्चा लगा था। जवाद तू कब बड़ा होगा? जवाद के हाथ पकड़ते वो अपने सामने करते खफगी से कहते मुस्कुराए थे। अब्बू जी और कितना बड़ा हूँ, आपसे लंबा कद हो गया है, दाढ़ी देखें ये भी पूरी आ गई है और अब तो निकाह भी हो गया है मेरा, जिसे बहुत जल्द आप सबको बताने के लिए पार्टी भी करने वाले हो। शकील साहब के कहने पर वो खड़ा होता शरारत से कहता टेबल पर रखे बिस्किट देखता खाने लगा था। यहाँ भी अपने मतलब की बात बिल्कुल माँ पर गया है। जवाद की बात का इशारा समझते शकील साहब ने सायरा बेगम को देखा। हद है, इसे तो माँ देखती नहीं है, मुझ पर कैसे जाएगा? शकील साहब की बात पर वो चाय का कप टेबल पर रखती नाराज़गी से कहती जवाद को देखने लगी, जो बाहर से आकर सिर्फ शकील साहब से मिला था। माँ तो नज़र ही नहीं आती इसे, खफगी से कहती वो रुख मोड़ गई थी। अम्मी जी नज़र आती हैं आप, पर मेरा मतलब तो अब्बू जी पूरा कर सकते हैं ना। सायरा बेगम को खफा होते देखकर वो पूरा बिस्किट मुंह में डालता जल्दी जल्दी खाता उनके घुटनों में बैठता बोला था। समझे अम्मी जी। उन्हें ना मानते देखकर वो ठोरी पकड़ता उनका चेहरा सामने करता उन्हें आंखों ही आंखों में इशारा करता अम्मी जी पर जोर देते बोला। हाँ तेरी माँ समझे ना समझे मेरे लाल, मैं समझ गया हूँ। सायरा बेगम को देखते शकील साहब ने जवाद की पीठ चलाई थी। बता भी दें इसे भी शकील साहब, कब कर रहे हैं दावत आप? जवाद की पेशानी पर लब रखती सायरा बेगम ने उसकी तरफ दाढ़ी करते कहा। हाँ हाँ कर रहा हूँ दावत, साथ में हुरिया का भी निकाह करने का इरादा है। आपकी समधन का सुना नहीं था, आप भी तैयारी कर लें कुछ। खाली कप टेबल पर रखते शकील साहब ने इमरान साहब से हुई गुफ्तगू उनके गोश गुजार की। हाँ तो सही है अब्बू जी, इस जुम्मे को कर लेते हैं। खुशी से उछलते जवाद ने दिन भी खुद ही तजवीज़ किया था। हाँ यही कह रहे हैं तुम्हारे मामू ससुर भी, जुम्मे को कर लेते हैं। जवाद को देखते हुए मुस्कुराए थे। हाय शॉपिंग पर जाना था हमें। सायरा बेगम को एक नई टेंशन ने आन घेरा था। बेगम हो जाएगी शॉपिंग भी, शाम में चली जाएं आप अपनी बहुओं के साथ, अपनी नई बहू का भी ड्रेस ले आइएगा बरी का। सायरा बेगम की परेशानी दूर करते हुए जवाद के सिमत मुड़े थे, जो किसी गहरी सोच में डूबा था। क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं अब्बू जी, शकील साहब के पूछने पर वो मुस्कुराया था। ये सोचना बंद करो जब तक सर्जरी नहीं हो जाती जवाद। कंधे पर हाथ रखते शकील साहब ने उसे समझाया था। जी अब्बू, एक मिनट। मुख्तसर सा जवाब देता वो पॉकेट में वाइब्रेट होते मोबाइल के सिमत मुतवज्जह हुआ। ओके, आप ओटी रेडी करें, मैं आता हूँ। मैं मिलता हूँ आप फिर आपसे, एक इमरजेंसी केस आ गया है, जल्दी है, मैं आता हूँ।
फ़ोन बंद करके पॉकेट में रखता वो उजलत भरे अंदाज में कहता गाड़ी के सिम्त भागने के अंदाज में बढ़ा था। पार्किंग में गाड़ी पार्क करता वो जल्दी में डोर खोलता निकला था कि तभी तेज़ रफ्तार से आती गाड़ी उसके रास्ते में रुकावट बनी थी। इससे पहले कि वो कुछ कहता बैक डोर खोलकर निकलती अब्रिश को देखता वो गहरा मुस्कुराया था। सुबह से अब उसकी जलती आंखों को ठंडक मिली थी। लेवेंडर कलर की लॉन्ग सिंपल शर्ट के साथ डार्क पर्पल कलर के ढीले सा ट्राउज़र पहने गले में वाइट स्टॉलर डाले हुए थी। बालों को बड़े से कैचर में मुक़ीद किए मेकअप से पाक चेहरे पर मास्क लगाए वो बाजू पर वाइट कोट अपना बैग लेने के लिए गाड़ी में झुकी थी। तभी खुद पर नज़रों की तपिश महसूस करती वो इर्द गिर्द नज़र दौड़ा गई। सामने देखने पर नज़रों का ज़बरदस्त तसादुम हुआ। यकटक उसे देखता वो अब्रिश के देखने पर हाथ हिलाता मुस्कुराया था। उसे जल्दी थी, वो भूल गया था, याद था तो सामने खड़ी उस दुश्मन जां को देखना और देखते ही रहना। गाड़ी पीछे लें, डॉक्टर को निकलने का रास्ता दें। नज़रों का जाविया बदलती वो बाहर निकलती ड्राइवर से मुखातिब हुई थी, जो उसके कहते ही गाड़ी पीछे ले गया था। Thank you. अपना कोट और बैग उठाता वो बाहर आता अब्रिश को देखता बोला था, जिस पर वह इस बात में सर हिलाती पड़ी थी और वहीं उसे उस तरह इग्नोर करते देखकर जवाद के दिल ने एक बीट मिस की थी। लंबे लंबे डग भरता वो अब्रिश के पीछे चलता सॉन्ग लिरिक्स गुनगुनाता हुआ गहरा मुस्कुराया था, जबकि वो उसे सिरे से नज़रअंदाज करती तेज़ रफ्तारी से चलने लगी थी। जवाद की रिपोर्ट्स के बाद से वो उसे नज़रअंदाज कर देती थी, मगर उससे कोई भी तल्ख बात नहीं करती थी जो जवाद को ढील देने के लिए काफ़ी था। जवाद इमरजेंसी वार्ड के सिमत बढ़ते जवाद को पुकारते डॉक्टर जिब्रान उसके रास्ते में हायल हुए थे और उसे अपने साथ चलने का कहते हुए अब्रिश को आगे बढ़ने का इशारा कर गए, जिस पर वो इस बात में सर हिलाती हुई चली गई थी। पेशेंट की सारी डिटेल्स उसे डॉक्टर जिब्रान ने दे दी थी। सर्जरी की तैयारी की जा चुकी थी, ये तो तय था सर्जरी जवाद करेगा, मगर उसे असिस्ट कौन करेगा ये जवाद का खुद फैसला होना था। तभी वो वेट में बैठे जूनियर डॉक्टर की टीम जो कॉलेज से यहाँ भेजी गई थी उनके पास आया था। आज की सर्जरी में डॉक्टर अब्रिश मुझे ज्वाइन करेंगी। आप सबने फोकस के साथ एक एक चीज़ को अपनी नोटबुक पर लिखना है और सारा फोकस रखना है। फाइल्स बंद करता हुआ अपने सामने खड़ी स्टूडेंट जोया के साथ खड़े शान और शुजा को देखता मसरूफ़ से अंदाज में कहता गुमसुम खड़ी अब्रिश को देखता मुस्कुराया था। मैं? अपना नाम सुनती वो हैरत से आंखें पूरी खोल गई। हाँ आप ही डॉक्टर अब्रिश हैं शायद। हैरत से उसे अपनी तरफ तकते देख वो शोख नज़रों से उसे देखता आईब्रो उचका गया। सर मेरी तबीयत नहीं ठीक, मैं ज्वाइन नहीं कर सकती आपको। उंगलियां चटखाती वो बहाना बनाती मिनमिनाई थी। जिस शख्स के साथ वो खड़ा नहीं होना चाहती थी उसके साथ आईसीयू में सर्जरी करना, ये सोच ही अब्रिश को मज़ीद परेशान कर गई। क्या हुआ है आपकी तबीयत को? अभी कुछ देर पहले तो ठीक थी। अब्रिश के बहाना बनाने पर वह लब भींचे गुस्से से उसे देखने लगा। मैं आज छुट्टी पर इसीलिए ही थी क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब है। जवाद को गुस्से से घूरते देख वो अपने खुश्क लबों पर ज़बान फेरती लफ्ज़ चबाती बोली थी।
मैंने जो कह दिया सो कह दिया। डॉक्टर अब्रिश मुझे ज्वाइन करेंगी। दस मिनट बाद सर्जरी है, खुद को तैयार करें। खुद पर जब्त करता वो कदरे धीमे मगर सख्त लहजे में कहता वहाँ से चला गया था। जवाद को जाते देख वो तीनों भी जल्दी से अपनी अपनी नोटबुक लेने गए थे। सुर्ख नम आंखों से खाली राहदारी को देखती वो सुर्ख वो गुस्से से लब काटती चारों नचार सर्जरी के लिए तैयार होने गई थी। हम्म जल्दबाजी में अबरिश के हाथ से इंस्ट्रूमेंट लेते जवाद का हाथ अबरिश के हाथ से टच हुआ, जिस पर वो गुस्से से उसे घूर कर देखती दूर हुई। सर्जरी के दौरान वो जवाद के पुकारने पर पहले उसे गुस्से से घूर कर देखती, फिर उसे कुछ पकड़ाती थी। सीजर, अबरिश सीजर दो। जी। गुस्से से दांत पीसती वो उसे घूरने में इतनी गुम थी कि उसे कोई आवाज़ ही सुनाई नहीं दी थी। जब उसे ना सुनते देख कर जवाद ने उसे हैरत से देखा। स्टिचिंग करो। सीजर साइड पर रखता वो अबरिश को नया हुक्म जारी कर गया। मैं कैसे? जैसे करते हैं। आप क्या यहाँ मुझे निहारने आई हैं? हैरत और बेयकीनी से कहती अबरिश ने कदम पीछे लेना चाहे थे कि तभी गुस्से से कहता वो उसका हाथ पकड़ता सामने कर गया। स्टार्ट। हरी अप डॉक्टर अबरिश। उसे गाइड करता वो खुद उसकी मदद करने लगा, मगर मुकाबले की हरकत करते हाथ देख कर वो लंबा सांस खींचकर करने लगी थी। दूर रहें, सुना नहीं, दूर रहें मुझसे, मैं खुद करूँगी। मदद करते जवाद का हाथ दूर झटकती वो गुस्से से बोली थी कि तभी सामने बैठे स्टूडेंट्स ने हैरत से उसे देखा था। ओके, करो, पाँच मिनट के अंदर अंदर, पेशेंट को किसी भी वक्त होश आ सकता है। गुस्से से दांत पीसता वो अबरिश के कहने पर दूर हुआ था। जवाद से खौफ खाती अबरिश की नज़र जैसे टाइमर पर पड़ी, उसके हाथ पैर फूले थे और वो खौफ ज़्यादा नज़रों से लाताल्लुक खड़े जवाद को देखकर रोहानसा हुई थी, मगर उसे मदद के लिए नहीं पुकारा था। दो मिनट गुजरने के बाद भी वो लरसती हुई बेआवाज़ रोने में लगी थी। जब खुद पर मज़ीद काबू न पाता वो गुस्से से बोला था, अबरिश मारोगी पेशेंट को, तुम्हारा पहला केस है, तुम्हें किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है तो करो, मुंह क्या देख रही हो? गुस्से से गुर्राता वो अबरिश की सुर्ख नम आंखों में आंखें डालता सख्ती से गोया हुआ। मुझसे नहीं हो रहा, आप चले जाएं यहाँ से, मैं आपके साथ काम नहीं कर सकती। गुस्से से कहती वो रोने लगी। लब भींचता वो उसे दूर धकेलता खुद ही स्टिचिंग करने लगा। टाइमर पर लगा वक्त बहुत कम रह गया था। वह अबरिश की जिद की वजह से किसी की जान के साथ नहीं खेल सकता था। जल्दी जल्दी हाथ चलाता वो अपने काम काफ़ी कॉन्फिडेंटली कर रहा था, जिसे देखकर वहाँ मौजूद स्टूडेंट्स मुतासर हुए थे। जबकि उसके बरक्स डॉक्टर जिब्रान जो अबरिश के पहली सर्जरी की लाइव वीडियो देख रहे थे, अबरिश को वर्क न करते देखकर परेशान हुए थे। How could you damn it. Surgery तो कामयाब हुई थी, मगर अबरिश की लापरवाही जो जवाद से किसी तौर बर्दाश्त नहीं हुई थी। चेंजिंग रूम में आता वो खुद पर से ज़ब्त खोता गुस्से से दीवार पर हाथ मारता हलक के बल धाड़ा था कि कमरे के दरो दीवार अबरिश को अपने सर पर गिरते महसूस हुए थे। तुम अपनी जिद में अना में किसी की भी जान ले लोगी क्या? दीवार से लगी अबरिश के दोनों अतराफ में हाथ रखता उसके बेहद करीब होता रूबरू आया था।
मैंने जानबूझकर नहीं किया। खौफ से सफ़ेद पड़ते चेहरे से मुकाबिल की लहू छलकाती आंखों में देखती वो लरसती बमुश्किल बोली थी। वो खुद हैरान थी, वो जवाद के गुस्से में किसी को नुकसान कैसे पहुंचा सकती थी। जब मैं तुम्हें सिखा रहा था तो क्यों दूर किया मुझे? खौफ से लरसती पलकें देख कर वो अपने गुस्से पर काबू पाता कदरे धीमे लहजे में गोया हुआ। क्योंकि मुझे तुम नहीं पसंद। तुम जब मेरे करीब आते हो मुझे खुद से घिन महसूस होने लगती है। तुम झूठे हो, मक्कार हो। तुमने मेरे यकीन के साथ खेल खेला था। जब सोचती हूँ तुम एक अयाश, एक जानी हो जिसे तमाम उम्र मुझे बर्दाश्त करना है, मुझे नफरत है तुमसे। खून से भरे हाथ गुस्से से उसके सीने पर मारती हुई उसे खुद से दूर धकेलती हजियानी चिल्लाई थी। जब से उसे पता चला था इसी हफ्ते उसका और जवाद का निकाह भी मंजर आम पर आ जाएगा, ये सोच सोच कर ही वो खुद को तकलीफ दे रही थी। तुम गंदे घटिया इंसान हो, बार बार मेरे करीब आने की कोशिश करते हो, काम की आड़ में तुम मुझे क्यों छोड़ते हो? हैरत से देखता उसके अल्फाज सुनकर साकित हुआ था। ज़ारो कतार रोती ही वो तेज़ से तेज़ तर आवाज़ में न जाने उसे क्या क्या बोल रही थी। जब जब तुम्हारा लम्स अपने करीब अपने वजूद पर महसूस करती हूँ तो खुद से किरायत होती है मुझे मलिक जवाद ऐवान। उसकी नीली ड्रेस पर खून के काले निशान बनते देखकर वो अपनी पूरी ताकत से उसे खुद से दूर धकेलने की कोशिश करती गुर्राई थी। बस एक अल्फाज और नहीं अबरिश, एक लफ्ज़ और नहीं अबरिश। सख्ती से उसके हाथ मुट्ठी में दबोचता वो सगीर लहजे में गुर्राया था। अब अगर तुमने एक भी लफ्ज़ निकाला अपने मुंह से तो कसम खाकर कहता हूँ जिस लम्स से तुम्हें कराहियत होती है उस लम्स से रोशनास कराना मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगेगा। उन आशाम निगाहों से उसे ऊपर से नीचे तक घूरता वो लफ्ज़ों पर जोर देता बोला था। मुकाबले के लहजे से आया होता जुनून उसकी सांसें रोक गया। अबरिश, डॉक्टर जिब्रान की आवाज़ पर वो खून आशाम निगाहों से उसे देखता उससे फासले पर होता रुख मोड़ गया। क्या किया ये आपने? आप तो बहुत काबिल हैं, समझदार हैं, फिर ये गलती कैसे और क्यों? अबरिश को रोते देखकर वो बरहमी से गोया हुए। इनकी तबीयत नहीं ठीक डॉक्टर जिब्रान। डॉक्टर जिब्रान के कंधे पर हाथ रखते जवाद ने उन्हें कुछ भी कहने से रोका था। कहाँ किसी को हक दिया उस पर चिल्लाने का। जवाद के सुर्ख आंखों में देखते डॉक्टर जिब्रान अज़बात में सर हिला गए थे। समझ गए थे जवाद उसकी पहली क्लास ले चुका था, तभी तो वो रोने का शुगल बना रही थी। जी तो जनाब, अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। कैसी लगी आपको ये एपिसोड? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलेंगे अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।